हेलो फ्रेंज वेलकम बेक टू माई चैनल मैं हूँ देवीका देवीकासम लाफिस्टल चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ तो देखिए फ्रेंज मैंने डाल बनाया और डाल में मैंने एट किये है मिट्टी का आलू जो कि इससे ना मिट्टी आलू बोलते है तो वो वाला आलू मैंने आज एट किये है और ये वाला आलू बहुत बड़े-बड़े साइच का होता है तो इसलिए डाल का कलर थोड़ा सा मतलब प्लैक जैसा हुआ है इस वाले आलू को मैंने डाला है इसलिए और अभी मैं फ्राइ करें हूँ फिश और ये वाले है चंदा फिश तो चंदा फिश मैंने फ्राइ किये है और इसी के साथ आज हम लोग लंच करेंगे और अभी आंटी जो है ना हमारे पास में तो उन्होंने ये वाली मतलब चिकन अभी दी है तो ये वाला ना देशी चिकन है तो हो गया हमारा यहीं है आज का दोपहर का लंच फिश फ्राइड डाल और चिकन तो फ्रेंच अभी तीन बज रहे हैं और देखिए मौसम एकदम मतलब ठंडा हो गया है थोड़ा भी मतलब धूप नहीं है तो अभी कुछ दिनों से मौसम एकदम से ठंडा है तो धूप भी ज्यादा तेज नहीं है ठंड का जो मौसम है न वो मतलब आ गया है ऐसा लग रहा ह कुछ दिनों से तब तीन बज रहे हैं और हमारा जो लग वो हो गया था दो बज़े ही हो गया था और उसके बाद मैं बस बरतन वगेरा जो भी थे वो सब कुछ मैंने धोग कर सब कुछ साफ कर लिया और इस टाइम अभी तीन बज़े से मेरा जो ब्लॉक है वो मैं शुरू कर रही हूं और आज मंगलवार है तो आदी का जो स्कूल है वो बंद है आज कल सोंबार था तो कल खुला था आज बंद है फिर कल बुदबार को खुला रहेगा फिर गुरुबार को बंद रहेगा इसी तरह से मतलब अभी स्कूल जो है न वो खुल गया है हफते में तीन द तो आ गया है अभी तो अभी धूब भी नहीं है तो जिनों से इतना धूब भी नहीं है तेज तो अभी तीम ही बज़ रहे हैं लेकिन देखिए मौसम एकदम मतलब इवनिंग का टाइम हो रखा है ऐसा लग रहा है लेकिन अभी तीम बज़ रहे हैं पूरा तो तीम बज़ र तो आज मैं सोची हूँ कि आज आप लोग के साथ मैं शेयर करती हूँ और दिखाती हूँ कि मैं कैसी साड़ी लेकर आई हूँ तो friends, मैंने ना जो ब्लाउज है वो अभी तक मतलब कंप्रिक्ट मतलब नहीं हुआ तो वो दुकान पर ही रखा हुआ है तो वो मैं अभी तक नहीं लाई तो वो मैंने ही दिखाऊंगी लेकिन जो साड़ी है और जो मैंन ली थी तो वो मैं आज आप लोग को दिखाती हूँ तो फ्रेंस पहले मैं दिखाती हूँ अपनी साड़ी जो मैंने लाई है तो देखिए फ्रेंस ये है वो साड़ी जो मैंने दुर्गा पुजा में ली है ये देखिए ये वाला कलर मैंने इस बार लिया है पूजा में क्योंकि मेरे पास ये वाला कलर जो है नहीं था साड़ी में तो इसलिए मैंने ये वाला कलर लिया है और ये वाला साड़ी मुझे बहुत है अच्छा लगा तो फ्रेंस मैं इस साड़ी को न अच्छी तरह से खोल कर आप लोगों को दिखाऊंगी तो अभी मैं इसी तरह से आप लोगों को दिखा रहे हूं यह वाली साड़ी देखिए मैंने यह वाली साड़ी न सिपसागर से ली थी हम लोग गय थे न सिपसागर तो वही से लिया मैं साडी एक्दम लाइवेट नहीं पेहनले का मन भारी होता है लेकिन गयाले के लिएंट साडी अच्छा कि यह यह देखिए जयदा यह है अच्छा है मुझे बहुत ही पसंद है यह वाला कलर तो मैंने दिया है इस वार यह उसके साथ यह लाया मैंने थोड़ा सा मतलब इसे ठीक करना पड़ेगा इसमें थोड़ा काम करवाना पड़ेगा तब ही मैं पहन पाऊंगी तो यह देखिए फ्रेंज मैंने यह वाली चपल लिए है और इसमें भी दो कलर मिले थे मुझे एक परपल और एक वाइट में तो मैंने यह वाला प्रेंज में प्रेंज में अब भी ब्लाव चो है वह अभी भी सिलकर डेरी नहीं कुआ तो फ्रेंज मैं आज और कुछ भी ऐसा शेर नहीं करूंगी तो आज का यह वीडियो आप लोगो को कैसा लगा और मेरी यह वाली साड़ी आप लोगों कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और अच्छा लगे तो लाइक किजिएगा वीडियो को और बुरा लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हो कोई प्रोब्लम नहीं है डिसलाइक भी कर सकते हो और अगर अच्छा लगे तो कमेंट भी किजिएगा और चैनल को अगर वीडियो मुझे मतलब पहले ही अपलोड करना चाहिए था लेकिन मैं कर नहीं पाई क्योंकि नेट्रोक का थोड़ा प्रोब्लेम था थोड़ा मतलब लेट से आज मैं ये वाला व्लॉग आप लोग के साथ शेर करें हूँ बाई बाई फ्रेंज